भूगोल भूगोल की शाखाएं। ये बहुत स्पष्ट रूप से सामने आया है कि भूगोल अध्ययन का एक अंतःविषय विषय है। हर विषय का अध्ययन किसी न किसी दृष्टिकोण के अनुसार किया जाता है। भूगोल का अध्ययन करने के लिए प्रमुख दृष्टिकोण आई व्यवस्थित और आई क्षेत्रीय रहे हैं। व्यवस्थित भूगोल दृष्टिकोण सामायिक भूगोल के समान है। ये दृष्टिकोण एक जर्मन भूगोलवेत्ता एक सात छह नौ एक आठ पाँच नौ अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट द्वारा पेश किया गया था, जबकि क्षेत्रीय भूगोल दृष्टिकोण एक अन्य जर्मन भूगोलवेत्ता और हम्बोल्ट के समकालीन कार्ल रिटर एक सात सात नौ एक आठ पाँच नौ द्वारा विकसित किया गया था। व्यवस्थित दृष्टिकोण चित्र एक दशमलव दो में एक घटना का पूरे विश्व में अध्ययन किया जाता है और फिर टाइपोलॉजी या स्थानिक पैटर्न की पहचान की जाती है। उदाहरण के लिए, यदि कोई प्राकृतिक वनस्पति के अध्ययन में रुचि रखता है तो पहले चरण के रूप में विश्व स्तर पर अध्ययन किया जाएगा। भूमध्यरेखीय वर्षा वन या सॉफ्टवुड शंक्वाकार वन या मानसून वन आदि जैसे प्रकारों की पहचान, चर्चा और सीमांकन किया जाएगा। क्षेत्रीय दृष्टिकोण में दुनिया को विभिन्न श्रेणीबद्ध स्तरों पर क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है और फिर किसी विशेष क्षेत्र में सभी भौगोलिक घटनाओं का अध्ययन किया जाता है। ये क्षेत्र प्राकृतिक, राजनीतिक या निर्दिष्ट क्षेत्र हो सकते हैं। विविधता में एकता की तलाश में किसी क्षेत्र की घटनाओं का समग्र रूप से अध्ययन किया जाता है। द्वैतवाद भूगोल की मुख्य विशेषताओं में से एक है, जो शुरू से ही पेश किया गया था। ये द्वैतवाद अध्ययन में बल दिए गए पहलू पर निर्भर करता है। पहले विद्वानों ने भौतिक भूगोल पर जोर दिया था, लेकिन मनुष्य पृथ्वी की सतह का एक अभिन्न अंग है। वे प्रकृति के अभिन्न अंग हैं। उन्होंने अपने सांस्कृतिक विकास के माध्यम से भी योगदान दिया है। इस प्रकार मानव गतिविधियों पर जोर देते हुए मानव भूगोल का विकास हुआ। भूगोल की शाखाएं प्रणालीगत दृष्टिकोण पर आधारित। एक भौतिक भूगोल आई भू आकृति विज्ञान भू आकृतियों, उनके विकास और संबंधित प्रक्रियाओं के अध्ययन के लिए समर्पित है। आई आई जलवायु विज्ञान में वातावरण की संरचना और मौसम के तत्वों और जलवायु और जलवायु प्रकार और क्षेत्रों का अध्ययन शामिल है। आई आई जल विज्ञान महासागरों, झीलों, नदियों और अन्य जल निकायों सहित पृथ्वी की सतह पर पानी के क्षेत्र और मानव जीवन और उनकी गतिविधियों सहित विभिन्न जीवन रूपों पर इसके प्रभाव का अध्ययन करता है। आई मृदा भूगोल मिट्टी के निर्माण, मिट्टी के प्रकार, उनकी उर्वरता की स्थिति, वितरण और उपयोग की प्रक्रियाओं का अध्ययन करने के लिए समर्पित है। दो मानव भूगोल आई सामाजिक सांस्कृतिक भूगोल समाज के अध्ययन और इसकी स्थानिक गतिशीलता के साथ साथ समाज द्वारा योगदान किए गए सांस्कृतिक तत्वों को शामिल करता है। आई आई जनसंख्या और निपटान भूगोल, ग्रामीण और शहरी, ये जनसंख्या वृद्धि, वितरण, घनत्व, लिंग अनुपात।
प्रवास और व्यावसायिक संरचना आदि का अध्ययन करता है। बंदोबस्त भूगोल ग्रामीण और शहरी बस्तियों की विशेषताओं का अध्ययन करता है। आई आई आर्थिक भूगोल कृषि, उद्योग, पर्यटन, व्यापार और परिवहन, बुनियादी ढांचे और सेवाओं आदि सहित लोगों की आर्थिक गतिविधियों का अध्ययन करता है। आई ऐतिहासिक भूगोल ऐतिहासिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करता है जिसके माध्यम से अंतरिक्ष का आयोजन होता है। वर्तमान स्थिति प्राप्त करने से पहले प्रत्येक क्षेत्र में कुछ ऐतिहासिक अनुभव हुए हैं। भौगोलिक विशेषताएं भी अस्थायी परिवर्तनों का अनुभव करती हैं और ये ऐतिहासिक भूगोल की चिंताओं का निर्माण करती हैं। वी राजनीतिक भूगोल राजनीतिक घटनाओं के कोण से अंतरिक्ष को देखता है और सीमाओं का अध्ययन करता है। पड़ोसी राजनीतिक इकाइयों के बीच अंतरिक्ष संबंध, निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन, चुनाव परिदृश्य और विकसित होता है। जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार को समझने के लिए सैद्धांतिक ढांचा। तीन जीव भूगोल भौतिक भूगोल और मानव भूगोल के बीच अंतरापृष्ठ ने जीव भूगोल का विकास किया है, जिसमें शामिल हैं आई पादप भूगोल जो उनके आवासों में प्राकृतिक वनस्पतियों के स्थानिक पैटर्न का अध्ययन करता है। आई चिड़ियाघर भूगोल जो स्थानिक पैटर्न और भौगोलिक का अध्ययन करता है, जानवरों और उनके आवास की विशेषताएं। आई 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 पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र प्रजातियों के आवासों की विशेषता के वैज्ञानिक अध्ययन से संबंधित है। आई पर्यावरण भूगोल का सरोकार दुनिया भर में पर्यावरणीय समस्याओं जैसे कि भूमि उन्नयन, प्रदूषण और संरक्षण के लिए चिंता के कारण भूगोल में इस नई शाखा की शुरुआत के रूप में सामने आया है। क्षेत्रीय दृष्टिकोण के आधार पर भूगोल एक मैक्रो, मेसो और माइक्रो क्षेत्रीय अध्ययनों को मिलाकर क्षेत्रीय अध्ययन क्षेत्र अध्ययन दो क्षेत्रीय योजना जिसमें देश ग्रामीण और नगर शहरी योजना शामिल है। तीन क्षेत्रीय विकास चार क्षेत्रीय विश्लेषण दो पहलू हैं जो आम है प्रत्येक विषय के लिए। ये हैं आई दर्शन ए भौगोलिक विचार, बी भूमि और मानव संपर्क मानव पारिस्थितिकी, आई आई तरीके और तकनीक, ए कंप्यूटर कार्टोग्राफी सहित कार्टोग्राफी, बी मात्रात्मक तकनीक सांख्यिकीय तकनीक, सी क्षेत्र सर्वेक्षण के तरीके, डी भू सूचना विज्ञान जिसमें रिमोट सेंसिंग, जीआईएस, जीपीएस आदि जैसी तकनीकें शामिल हैं। उपरोक्त वर्गीकरण भूगोल की शाखाओं का एक व्यापक प्रारूप देता है। आमतौर पर भूगोल का पाठ्यचर्या इस प्रारूप में पढ़ाया और सीखा जाता है, लेकिन यह प्रारूप स्थिर नहीं है। कोई भी विषय नए विचारों, समस्याओं, विधियों और तकनीकों के साथ विकसित होना तय है। उदाहरण के लिए, जो कभी मैनुअल कार्टोग्राफी थी, उसे अब कंप्यूटर कार्टोग्राफी में बदल दिया गया है। प्रौद्योगिकी ने विद्वानों को बड़ी मात्रा में डेटा को संभालने में सक्षम बनाया है। इंटरनेट व्यापक जानकारी प्रदान करता है। इस प्रकार विश्लेषण का प्रयास करने की क्षमता में जबरदस्त वृद्धि हुई है। जीआईएस ने ज्ञान के और भी द्वार खोल दिए हैं। सटीक स्थानों का पता लगाने के लिए जीपीएस एक उपयोगी उपकरण बन गया है। प्रौद्योगिकियों ने ध्वनि सैद्धांतिक समझ के साथ संश्लेषण के प्रयास की क्षमता को बढ़ाया है। आप अपनी पुस्तक भूगोल में प्रायोगिक कार्य भाग I N C E R T दो छह में इन तकनीकों के कुछ प्रारंभिक पहलुओं के बारे में जानेंगे। आप अपने कौशल में सुधार करना जारी रखेंगे और उनके आवेदन के बारे में जानेंगे। भौतिक भूगोल और इसका महत्व। यह अध्याय भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत नामक पुस्तक में आता है। पुस्तक की सामग्री स्पष्ट रूप से इसके दायरे को दर्शाती है, इसलिए भूगोल की इस शाखा के महत्व को जानना उचित है। भौतिक भूगोल में स्थलमंडल, भूमि रूपों, जल निकासी, राहत और शरीर विज्ञान, वायुमंडल, इसकी संरचना, संरचना, तत्वों और मौसम और जलवायु के नियंत्रण, तापमान, दबाव का अध्ययन शामिल है। हवाएं, वर्षा, जलवायु प्रकार आदि, जलमंडल, महासागर, समुद्र, झीलें और जल क्षेत्र के साथ संबद्ध विशेषताएं और जीवमंडल, मानव और मैक्रोजीव सहित जीवन रूप और उनके स्थायी तंत्र जैसे खाद्य श्रृंखला, पारिस्थितिक पैरामीटर और पारिस्थितिक संतुलन। मिट्टी पीडोजेनेसिस की प्रक्रिया के माध्यम से बनती है और मूल चट्टानों, जलवायु, जैविक गतिविधि और समय पर निर्भर करती है। समय मिट्टी को परिपक्वता प्रदान करता है और मृदा प्रोफाइल के विकास में मदद करता है। प्रत्येक तत्व मनुष्य के लिए महत्वपूर्ण है। भू आकृतियां वह आधार प्रदान करती हैं जिस पर मानवीय गतिविधियां स्थित होती हैं। मैदानों का उपयोग कृषि के लिए किया जाता है। पठार वन और खनिज प्रदान करते हैं। पर्वत चारागाह, जंगल, पर्यटन स्थल प्रदान करते हैं और नदियों के स्रोत हैं जो तराई को पानी प्रदान करते हैं। जलवायु हमारे घर के प्रकार, कपड़े और खाने की आदतों को प्रभावित करती है। जलवायु का वनस्पति, फसल पैटर्न, पशुधन खेती और कुछ उद्योगों आदि पर गहरा प्रभाव पड़ता है। मनुष्य ने ऐसी तकनीक विकसित की है जो एयर कंडीशनर और कूलर जैसे प्रतिबंधित स्थान में जलवायु तत्वों को संशोधित करती है। तापमान और वर्षा वनों के घनत्व और घास के मैदान की गुणवत्ता सुनिश्चित करते हैं। भारत में मानसूनी वर्षा कृषि की लय को गति में स्थापित करती है। वर्षा भूजल जलभृतों को रिचार्ज करती है जो बाद में कृषि और घरेलू उपयोग के लिए पानी उपलब्ध कराती है। हम महासागरों का अध्ययन करते हैं जो संसाधनों का भंडार हैं। मछली और अन्य समुद्री भोजन के अलावा महासागर खनिज संसाधनों में समृद्ध हैं। भारत ने समुद्री तल से मैंगनीज नोड्यूल एकत्र करने की तकनीक विकसित की है। मिट्टी अक्षय संसाधन है जो कृषि जैसे कई आर्थिक गतिविधियों को प्रभावित करते हैं। मिट्टी की उर्वरता स्वाभाविक रूप से निर्धारित और सांस्कृतिक रूप से प्रेरित दोनों है। मिट्टी भी जीव मंडल के अनुकूल पौधों, जानवरों और सूक्ष्म जीवों के लिए आधार प्रदान करती है। भौतिक भूगोल का अध्ययन प्राकृतिक संसाधनों के मूल्यांकन और प्रबंधन के एक अनुशासन के रूप में उभर रहा है। इस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए भौतिक पर्यावरण और मनुष्य के बीच के जटिल संबंधों को समझना आवश्यक है। भौतिक पर्यावरण संसाधन प्रदान करता है और मनुष्य इन संसाधनों का उपयोग करता है और अपनी आर्थिक और सांस्कृतिक विकास को सुनिश्चित करता है। आधुनिक तकनीक की मदद से संसाधनों के उपयोग की त्वरित गति ने दुनिया में पारिस्थितिक असंतुलन पैदा कर दिया है। इसलिए सतत विकास के लिए भौतिक पर्यावरण की बेहतर समझ नितांत आवश्यक है। भूगोल क्या है?
भूगोल का संबंध पृथ्वी की सतह के क्षेत्रीय विभेदन के विवरण और व्याख्या से है। रिचर्ड हार्टशोर्न भूगोल आमतौर पर पृथ्वी की सतह के विभिन्न हिस्सों में संबंधित घटनाओं के अंतर का अध्ययन करता है। हेटनर।